Suramere majjapammadatthana veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Suramere majjapammadatthana veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Raman Bamne जी बहुत हाई एनर्जी वाले स्पोक हैं और मुझे बड़े अच्छे लगते हैं क्योंकि उनकी जो एनर्जी है, उनमें जो ऊर्जा है, उनमें जो जज्बा है, वो कमाल का है। लड़ने की क्षमता उनके अंदर कमाल की है। वो बहुत अच्छे लड़ाका सिद्ध होने वाले हैं समण संघ के लिए। बस तोप का मुंह घर से उठा के बाहर की तरफ करना है। तोप का मुंह वो घर की तरफ से बाहर कर दें, उनसे बेहतर कोई और नहीं है। और रमण बमने जैसे जितने भी हमारे साथी हैं, जिनमें बब्बर शेर की ताकत और जबरदस्त शक्ति है, वो थोड़ा धैर्य रखें। इस बार किसी की भी जो ताकत है या किसी का भी कोई काम है जो कर रहा है, वो काम कोई और लेके नहीं जा सकता। जैसे अब तक होता आया है, काम कोई और करता है, नाम किसी और का हो जाता है। लोग मायूस हो जाते हैं क्योंकि काम का श्रेय मिलना चाहिए। काम अगर किसी ने किया है तो उसकी शाबाशी मिलनी चाहिए, उसका पूरे संघ में पता होना चाहिए कि किस व्यक्ति ने क्या काम किया है। क्योंकि संघ का जो आधार है, संघ का पहले भी जो आधार रहा है वो काम का रहा है। या व्यक्ति का चेहरा, व्यक्ति की उम्र, कोई पैसे वाला है, कोई पोस्ट वाला है, कोई पढ़ा लिखा है, कोई पदवी वाला है, कोई गरीब है, कोई अमीर है, कोई मोटा है, कोई काला है, कोई महिला है, कोई पुरुष है, इससे नहीं नापा जाता संघ में। संघ में काम करने कब से आया और कितना काम किया और काम कब छोड़ के भाग गया, फिर काम करने आया, उससे उसकी एज नपती है। ये जो सिद्धांत है ये पुराना सिद्धांत है जो बुद्ध ने बनाया है। इसको वर्किंग एज बोलते हैं, काम करने की आयु। तो वहां जब भी जो संघ उन्होंने बनाया था, जब भी काम करने कोई व्यक्ति आता था तब से उसकी आयु स्टार्ट होती थी। छोड़ के चला गया, आयु जीरो हो गई, दोबारा आएगा फिर जीरो से स्टार्ट होगी। इसलिए छोड़ के नहीं जाते थे। तो तब तो ना कंप्यूटर थे, ना हमारे पास एक्सेल सीट थी, ना गूगल शीट थी, ना हमारे पास बही खाते थे, ना अक्षर ही पैदा हुए थे। तो वो याद करके रखते थे कि कौन व्यक्ति कितना काम करता है। तो जो शुरू में सीखने आते थे उनको श्रामणेर बोलते थे या श्रामणेरी बोलते थे। जब वो थोड़ा सीख लेते थे तो उनकी फिर उपशमता होती थी कि अब ये सीख गए हैं। दस साल तक अगर रहते थे तो उनको थेर बोलते थे और दस साल से ज्यादा होते थे तो उनको महाथेर बोलते थे। ये उनके आयु के हिसाब से होता था। छोड़ के भग गया, फिर जीरो हो गई, फिर दोबारा आएगा, फिर काउंट होगी। तो यहाँ जो नेटवर्किंग कमेटी है वो पांच मई 2021 से एक डाटा बना रही है।
वो यहाँ कितने लोग आते हैं कौन कौन कब जुड़े, किसने कितने स्पोक बनाए, किस स्पोक ने कितना काम किया, कब छोड़ के चले गए, कब दोबारा आए, काम कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, वो सारा का सारा लिखती है। और 26 जनवरी 2022 से वीकली रिपोर्ट पोर्टल पे हर संडे को नेटवर्किंग कमेटी आपको देगी। नेट, नेटवर्किंग कमेटी बताएगी कि कब लोग जुड़े, कितने लोग जुड़े, कितना काम किसने किया, कितना काम नहीं किया, कौन छोड़ के चला गया, कौन छोड़ के नहीं आया, हफ़्ते में कितना काम हुआ, पिछले हफ़्ते में ज़्यादा काम हुआ, इसमें हुआ, काम आगे बढ़ रहा है या घट रहा है, वो सारी रिपोर्ट आपको देगी। इसलिए ऐसे व्यक्ति जो काम कर रहे हैं उनको ये बताने की ज़रूरत नहीं है कि वो काम कर रहे हैं, क्योंकि यहाँ तो लिखित में चल रहा है। अब यहाँ बक्तम की नहीं चलेगी, यहाँ लिखतम की चलेगी। इसलिए सब अपना काम साइलेंट रूप से करते रहें। जिसको जितना काम करना है, काम करने की कोई बंदिश नहीं है। कौन कितना उड़ सकता है, कौन कितना परों में दम है, परवाज कितनी भर सकता है, कितना आसमान अपने पूरी बाहों में ले ले सकता है, समण संघ में पूरी छूट है। यहाँ कोई किसी को रोकने वाला नहीं है। काम उठाओ और काम करो, काम उठाओ और काम करो। और काम भी बड़ा आसान है, जुड़ना है और जोड़ना है, यही काम है। तो इस जुड़ने और जोड़ने के काम में आपको बार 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 परेशानी आएगी। जब आप फ़ील्ड में निकलेंगे, जब आप एक्चुअल फ़ील्ड में जाके लोगों से बात करेंगे या फ़ोन पे बात करेंगे या जूम मीटिंग में करेंगे या किसी शादी में कोई आदमी मिलेगा वहाँ बात करेंगे या सगाई में जाके बात करेंगे या कहीं व्यापार के सिलसिले में जा रहे हैं वहाँ बात करेंगे या किसी रिश्तेदार के यहाँ जा रहे हैं वहाँ बात करेंगे या बस में बैठे हैं कोई मिल गया साथी तब बात करेंगे या किसी दावत में या कहीं भी जाएँगे आप, तो बातें तो करनी है, क्योंकि जब तक आप बात नहीं करेंगे तो उस व्यक्ति को आपका कंसेप्ट, आपकी विचारधारा, आपके समण संघ के बारे में पता कैसे चलेगा। तो पहला स्टेप तो बात करने का है। तो जब सामने वाले व्यक्ति से बात करते हैं, और जैसे यहाँ दो सौ तिरासी लोग इस समय हैं, इनमें कुछ लोग नए हैं, तो चार सवाल सबसे पहले आते हैं। पहला सवाल आता है, इसको ध्यान रखना क्योंकि ये सब आप फेस करोगे और डेली फेस करते भी होंगे जो पुराने लोग हैं, कौन किसका और मालिक कौन। पहला पहला जो सवाल आता है, कौन किसका और मालिक कौन। वो पूछते हैं कि इसका नेता कौन है, किसका है ये समण संघ और इसका मालिक कौन है। ये सवाल सबसे पहले आता है। क्यों आता है, इसका कारण जानिए। क्योंकि सत्तर साल से हम मालिकों को देख रहे हैं, सत्तर साल से हम जो रजिस्टर्ड लोग हैं जिन्होंने अपने अपने ग्रुप के रजिस्ट्रेशन भी करा लिए हैं, यानी बाकायदा रजिस्ट्रार एक्ट 1980 के अंदर अपना रजिस्ट्रेशन करा के बड़े शान से कहते हैं कि हमारा जो ग्रुप है हम उसके मालिक हैं, हमने रजिस्ट्रेशन करा रखा है और ये सात लोग हैं, लिस्ट में नाम दे के आते हैं जो इसके मालिक हैं।
तो उनको ये जिज्ञासा होती है, अरे ये दूसरी दुकान कौन सी खुल गई, इसका कौन मालिक है, तो पता करो, क्योंकि वो जानता है कि इससे फ़ायदा क्या है। इसलिए वो देखता है कि इसका काम ज़्यादा चल रहा है या मेरा चल रहा है। तो काम ज़्यादा चलने का क्या देखता है, ये नहीं देखता है कि लोग किसने कितने ज़्यादा ज़्यादा जोड़े हैं, वो ये देखता है कि ये कितना पैसा लेके आ रहे हैं इनके लोग और मेरे लोग कितना पैसा लेके आ रहे हैं, मैं कैसा फ़ंक्शन कर रहा हूँ और ये कैसे फ़ंक्शन कर रहे हैं, मेरा फ़ोटो कितना छप रहा है और इनका कितना छप रहा है, और मेरे को कहाँ पार्टी की टिकट मिलेगी और इसको कहाँ पार्टी की टिकट मिलेगी। अब पार्टी की टिकट के एक एरिया में कई दावेदार हो गए, इसको कितनी प्रसिद्धि मिलेगी, मेरे मेरे को कितनी प्रसिद्धि मिलेगी। इस काम के लिए सबसे पहला सवाल आता है। अगर कोई व्यक्ति आपसे सबसे पहला सवाल ये करे जब आप समण संघ के बारे में बताएँ कौन, किसका मालिक कौन, तो समझ जाना कि ये मालिक वाला बंदा है, ये नेता ढूंढ रहा है, ये ये बिना नेता के बिना मालिक के इसकी दाल नहीं करने वाली, इसका पेट का पानी हिलता रहेगा। और बहुत बहुत बुद्धिजीवी जो अपने आप को कहते हैं, और फ़ोन पे बात करोगे आप, मेरा तो एक्सपीरियंस है, आप भी एक्सपीरियंस करना, जब फ़ोन बात करोगे तो हर बार ये पूछेंगे ऐसे कैसे हो सकता है, अरे कोई तो मालिक होगा, कोई तो प्रधान होगा, कोई तो कोई तो नेता होगा, कोई तो होगा, नहीं नहीं कुछ तो ऐसे कैसे चलेगा भला बिना नेतृत्व के। एक आईएएस अफसर जो रिटायर होने वाला दिसंबर में, आज मेरे पास फोन आया, तो वो भी क्या कहते हैं, नहीं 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 ऐसे कैसे होगा, ये तो अभी तो चाहे ऐसे कर लो कि अभी समण संघ को बिना किसी उसके चला लो, उसके बाद में तो देखो नेता तो कोई ना कोई होगा। मतलब आप समझ लो कि कहाँ तक बीमारी फैली हुई है भाई साहब। और धम्म सिखाने वाले लोग बता रहे हैं ये तो, जो जो धम्म सिखाते हैं और जो धम्म का सिखाने का दावा भरते हैं वो भी कह रहे नहीं नहीं ऐसे कैसे हो सकता है। और वो बुद्ध को भी लपेट लेते हैं, कह रहे नहीं बुद्ध भी तो थे श्रमण संघ के मालिक। अरे कहाँ किताब में लिखा हुआ है कि बुद्ध श्रमण संघ के मालिक थे? उन्होंने तो जब महावीर जैन एक्सपायर हुए तो उनका एक जो चेला था वहाँ झगड़ा हो गया कि महावीर जैन के यहाँ गद्दी कौन लेगा, तो अगला अगला जो तीर्थंकर है कौन बनेगा, कौन गद्दी पे बैठेगा। तो झगड़ा हुआ तो बुद्ध का जो एक शिष्य था, जो एक भिक्खु था, वो आया, कह रहा भंते वहाँ पर लड़ाई हो रही है गद्दी के लिए, महावीर का एक्सपायर हो, हो चुके हैं, उनकी गद्दी पे कौन बैठेगा, उनके चेले लड़ रहे हैं आपस में, हमारे यहाँ ऐसा ना हो, इसलिए आप पहले से ही अपने गद्दी गद्दी का उत्तराधिकारी चुन दो। तो सलाह दे रहा है बुद्ध को कि आप, मतलब वो एक, एक तो ये मानना है कि जो बुद्ध हैं वो मालिक हैं, दूसरा वो ये कह रहा है कि आप चुन लो। तो बुद्ध क्या कहते हैं, अगर सीखने में कोई कमी रह गई हो तो अभी मैं ज़िंदा हूँ, सीख ले भाई, डाउट मत छोड़ियो, धम्म में कोई डाउट नहीं होना चाहिए, कोई संदेह नहीं होना चाहिए, सीख ले। और जितना मेरे पास था वो सब मैंने बता दिया, और जब मैं मरूँगा तो ये उत्तराधिकारी उत्तराधिकारी इसका कोई नहीं होता, क्योंकि मेरा भी इस पे एक अधिकार नहीं है। तो धम्म ही धम्म का मालिक होगा, धम्म ही रास्ता दिखाएगा, जो कुछ है इसके अंदर है, मैं भी इससे सीखा हूँ। क्योंकि अगर धम्म ना होगा तो bodhi कहाँ से होगी? bodhi का मतलब होता है जिसको धम्म का बोध हो गया हो, और जिसको धम्म का बोध होता है उसको बुद्ध कहते हैं। यानी बुद्ध कहते ही उसको है, तो धम्म बड़ा होता है।
जो बुद्ध है वो छोटा होता है, क्योंकि धम्म होगा तो ज्ञान प्राप्त होगा, तो bodhi प्राप्त होगी, तो बुद्ध बनेगा। तो बुद्ध तो बड़े स्पष्ट आदमी थे, उनसे बेहतर, उनसे स्पष्ट आदमी अभी तक दुनिया में कोई है नहीं। तो पहला सवाल यह आएगा। तो दूसरा सवाल क्या आएगा? दूसरा सवाल आएगा क्या? वो कहेगा ये क्या ले आए, ये समण संघ क्या है? होगा कोई ऐसा ही, ये भी संगठन वंगठन, अभी थोड़ी देर में जेब से पर्ची निकालेगा, पहले मीठी मीठी बात करेगा, फिर डराएगा, फिर धमकाएगा, संविधान खतरे में है, जनरेशन खतरे में है, बच्चे खतरे में हैं, मारे गए, लुट गए, नौकरी वाला कोई आएगा तो कहेगा आरक्षण खतरे में है, तो नौकरी का पैसा वसूल करेगा। कोई राजनीतिक आदमी आएगा तो कहेगा कि बिना राजनीति के कुछ नहीं है, हार जाओगे, मर जाओगे, राजनीति पार्टी डूब जाएगी तो दो पैसा। तो वो ये सोच के कि क्या है, उन्हीं में से एक में उम्मीद करेगा। तो जब वो ये पूछे आपसे कि क्या है, तब आप उसे पूरी जानकारी देना शुरू करेंगे। पहली जानकारी, समण संघ का कोई भी व्यक्ति स्थापित करने वाला संस्थापक नहीं है, फाउंडर नहीं है, यानी कोई भी समण संघ का फाउंडर नहीं है। ये आप उसको सबसे पहले बता दें। इसका कोई मालिक नहीं है, समण संघ का मालिक समण संघ है। तो यहां कोई नेता नहीं है, पहले भी कोई नेता नहीं था और भविष्य में भी कोई नेता नहीं होगा। वो पूछेगा नेता हो गया तो क्या करोगे? तो संघ खत्म हो जाएगा, संघ की डेथ हो जाएगी, ये संगठन बन जाएगा। मगर नेता तब बनेगा जब सारे के सारे समण संघ में नेता बनने के लिए तैयार हों, और सारे ना हो तो इक्यावन परसेंट तो हो, क्योंकि समण संघ में प्रस्ताव लाओगे कि भाई नेता बनेगा तो प्रस्ताव पास करने के लिए इक्यावन परसेंट लोग तो चाहिए। तो अगर इक्यावन परसेंट लोग करप्ट हो गए तो उसका तो इलाज है नहीं, उसका इलाज तो बुद्ध के पास भी नहीं है। जब आपको जाना ही करप्शन में है, जब पूरे समाज को करप्शन में जाना है, तो उसे रोकेगा कौन? उसे कोई नहीं रोक सकता। संघ अगर करप्ट होता है, इक्यावन परसेंट लोग करप्ट होते हैं तो उनको कोई नहीं रोकेगा। फिर दो फाड़ हो जाएंगे, करप्ट लोग अलग हो जाएंगे और जो करप्ट लोग नहीं है वो अलग हो जाएंगे। तो जो करप्ट लोग हैं वो मारे जाएंगे देर सवेर, और जो करप्ट नहीं है वो बच जाएंगे, वो बचा लेंगे। ये इसका परिणाम होगा। मगर ये हो नहीं सकता क्योंकि एक साथ कोई डिसीजन नहीं आने वाला है करप्शन का। करप्ट जो होता है आदमी पहले एक नियम तोड़ेगा, फिर दूसरा तोड़ेगा, फिर तीसरा तोड़ेगा, फिर चौथा तोड़ेगा। अगर नियम टूटने शुरू हो जाए प्राकृतिक संघ के, तो समझ लेना कि संघ संगठन की तरफ जा रहा है, तो गर्दन पकड़ लेना जो नियम तोड़े। और भाई अगर आप ही खुद उसमें शामिल हो तो गर्दन कौन पकड़ेगा? तो संघ के ऊपर है कि संघ संघ रहेगा या संघ संगठन बनेगा। तो ये अच्छी तरह से समझ लें कि नेता इसमें तब आएगा जब सब लोगों की मर्जी होगी। तो संघ में तो कभी नेचुरल नेता आता नहीं। तो अगर नेता आ गया तो ये संगठन बन गया, फिर आप इससे कुछ उम्मीद मत करना, फिर इसको छोड़ के चले जाना, तुरंत छोड़ देना इसको। जिस दिन इसमें नेता बने या नेता घोषित हो या नेता का कोई प्रस्ताव भी आए, लात मार देना उसी दिन इसको, क्योंकि इसको छोड़ना बेहतर है इसमें चिपके रहने की बजाय। क्योंकि सारे सारे सत्तर साल में वही संगठन देखे हैं जिनमें नेता है, उससे परिणाम नहीं आते, तो परिणाम आएगा नहीं तो तुरंत तुरंत छोड़ देना कि नहीं अब ये खत्म है, अच्छे लोगों को अलग हो जाना चाहिए।
तो फिर उसे उसे बताना कि इसमें मंच, माला और माइक नहीं होता। तो मंच, माला, माइक संघ में, समण में कभी नहीं होता। ये वहाँ जो लोगों को आप बताओगे, ये वो खास बात है इसकी, जिससे लोगों को डिफरेंस का पता चले कि हम कैसे परिणाम प्राप्त कर सकते हैं। तो मंच से क्या होता है? मंच से मैं, प्रतिष्ठा, पद, पोस्ट, एक मान, सम्मान, अभिमान, वो सारे आदमी के अंदर आते हैं। जब मंच नहीं होगा तो ये सब चीज़ें नहीं आएँगी तो झगड़ा खत्म हो जाएगा तो भाईचारा बना रहेगा। माला से क्या होता है? माला कल्चर हमारा नहीं है। माला कल्चर करके हम ये शो करते हैं कि ये आदमी प्रमुख है, जिसके गले में बिल्कुल बंदर जैसी माला डाल देते हैं खूब सारी, और बंदर जैसा चेहरा भर देते हैं उसका, शेर जैसा चेहरा बना देते हैं उसका झज्जू सा तो लोग बड़े खुश होते हैं। माला पहन ली, हमने बड़ी सारी माला है, पटका पहन लिया, माला पहन लिया, भर जाते हैं ऊपर तक। वो कल्चर हमारा नहीं है। इतने सारे लोगों ने माला पहनी है, अगर माला पहनने से कुछ होता होता तो अब तक तो भाई हज़ार बार, दस हज़ार बार हो गया होता। लोगों को ऐसी बीमारी है कि लोग खुद माला खरीद लेते हैं भाई, और टोपियाँ चल रही हैं आजकल तो खुद ही टोपियाँ खरीद लेते हैं, और टोपी हाथ में पकड़ा देते हैं, माला अपने चेलों को पकड़ा देते हैं, और झज्जू सा चेहरा भरवा के उसके फ़ोटो खिलवा के खूब पोस्ट करते हैं। ये शो करने के लिए कि हम कुछ खास हैं। अरे भाई खास हैं तो कुछ अधिकार बचने होने, खास हैं तो कुछ अधिकार बचाते, खास हैं तो कुछ खास काम करते, काम तो कुछ खास हुआ नहीं, व्यक्ति खास बन के रह गए। तो यहाँ वो पूछेगा क्या है तो आप बताओगे कि यहाँ ऐसा नहीं है। फिर वो पूछेगा आगे क्या है तो उससे कहना कि यहाँ राजनीति नहीं होगी। तो क्या राजनीति क्यों नहीं होगी? बाबा साहब ने तो कहा है, रिपब्लिकन पार्टी और बनाई है, तर्क करेगा आपसे। कह रहा भाई राजनीति के लिए मना नहीं है, मगर संघ सीधा राजनीति में नहीं जाता। किसी व्यक्ति को जाना हो तो जा सकता है, संघ का नियम है। वो व्यक्ति अगर ये कहे कि मैं राजनीति में जाता हूँ, संघ मुझे सपोर्ट करे, संघ में प्रस्ताव आता है, प्रस्ताव अगर बहुमत से पारित होता है, कैसे करना है कैसे नहीं करना, ये बात की बात है, करेगा इसको संघ ही, इसलिए इसमें सर खपाने की अभी आवश्यकता नहीं है, मगर संघ खुद कभी राजनीति में नहीं जाएगा। तो संघ के अंदर जो राजनीतिक पार्टी है उनके लिए मैसेज क्लियर है, भाई सारे सारे समण पार्टियाँ जितनी भी है एक पार्टी बनाओ और तब संघ की शरण में आओ, तब शरण में प्रस्ताव लगेगा कि आपके लिए क्या करना है क्या नहीं करना है। आप सारे अलग अलग होके नहीं आओगे, अलग अलग होके आओगे तो संघ के तो सारे बच्चे हैं, तो संघ अपने किसी बच्चे में भेदभाव नहीं कर सकता। इसलिए संघ कहता है कि राजनीतिक पार्टियों इकट्ठे होके आओ, एक होके आओ और ईवीएम को हटवा के आना। और ईवीएम का हटवाने का दम है नहीं और परिवर्तन का दम भरते हो, ईवीएम हटवा नहीं सकते, एक छोटा सा काम कर नहीं सकते एजिटेशन करके सारे मिलके, और बात करते हो कि हम सत्ता परिवर्तन कर देंगे, हम तुम्हारे दुख दूर कर देंगे और राजनीतिक पार्टी आएँगी तो ये कर देंगे वो कर देंगे। अरे किसको बेवकूफ बनाते हो भाई?
जब अपने लिए एक ईवीएम नहीं हटवा सकते तो हमारे लिए क्या करोगे? इसमें पूछना क्या, इसमें कहना क्या? क्योंकि सारे अलग अलग हो, तुम कर नहीं पाओगे। संघ समझता है इस बात को। तो पूछेगा कि इसमें वीआईपी कौन है, वीवीआईपी कौन है? तो कहना भाई हमारे यहाँ तो वीआईपी और वीवीआईपी कल्चर ही नहीं है, बहुत पुराने समय से नहीं है। हमारा कोई वीवीआईपी वीआईपी नहीं होता। ये वीवीआईपी और वीआईपी कल्चर वहाँ होती है जहाँ लोगों को गुलाम बनाना होता है और संघ किसी को गुलाम नहीं बनाता। तो पूछेगा और क्या है? तो उसको बताना कि यहाँ पे कोई ट्रस्ट, यहाँ पर कोई जमीन, यहाँ पे कोई जायदाद, इसके लिए यहाँ कोई पैसा खर्च नहीं होता। तो और पूछेगा और क्या है इसके अंदर? वो क्या वाला जो क्वेश्चन है वो बड़ा क्वेश्चन है। तो उसको कहना कि यहाँ अपना खाना अपने आप सब बैठ के साथ साथ खाते हैं, संघ का खाना हो जाता है, तो यह पैसा खर्च नहीं करते हम फालतू की चीजों में। और कहीं अगर हमें अपने पैसे का खाना खाना पड़े तो सब अपना अपना पैसा देते हैं, बराबर बराबर देते हैं। तो यहाँ आना जाना सबका अपना अपना है और साथ साथ है। एक कार में साथ साथ बैठते हैं और कार में जितना खर्चा होता है मिल बांट के देते हैं, ये नियम है संघ का। तो अपना रहना भी साथ साथ है। किसी देश, किसी दूसरे शहर में जाते हैं, वहाँ रहेंगे, जिसके यहाँ भी रहेंगे वहाँ भाईचारे से रहेंगे और उसको लिफाफे बंद करके कुछ दे के भी आएँगे। ये नियम है यहाँ का, संघ का नियम है। उसके ऊपर बोझ नहीं बनेंगे, पता नहीं उसकी आर्थिक स्थिति कैसी है, कैसी नहीं है, क्या है क्या नहीं है, तो दे के आएँगे। पुराना कल्चर है हमारा। पहले तो हम कुछ सामान लेके जाते थे, अभी हम सामान की बजाय थोड़ा कैश उसको दे देंगे और कुछ सामान देता है। तो यह फैसले भी अपने और साथ साथ, अपने और साथ साथ हैं सब, अपने और साथ साथ, यानी कि हम सारे मिलके अपने फैसले करेंगे, अपनी समस्या उठाएँगे और साथ साथ करेंगे और बहुमत से करेंगे, अलग अलग नहीं कर सकते। तो अपने फैसले अपने साथ हैं। तो बैठना कैसे? साथ साथ जमीन पर, अपनी जमीन पे बैठेंगे, साथ साथ बैठेंगे, जमीन पे बैठेंगे। जमीन पे बैठना हो तो आ जा। तो इज्जत कितनी है सबकी, साथ साथ इज्जत है, बराबर इज्जत है। जितने नर हैं उनको सर बोलेंगे और जितनी नारी हैं उनको बहन जी बोलेंगे, बिल्कुल साथ साथ है। तो वो पूछेगा कि भाई इसमें और क्या क्या है, क्या क्या करोगे, क्या क्या चीज इसके अंदर आती है। तो उसे बताना कि इसका फाउंडर जो है वो समण लोग हैं, पुराने जो समण लोग हैं, दादा दादी परदादा परदादी, वो समण लोग हमारे फाउंडर हैं। तो प्रायोजन पूछेगा, उद्देश्य पूछेगा, तो उद्देश्य बताना कि समण लोगों के सुख का है, यानी समण सुख का उद्देश्य है। हर तरह से सुख चाहिए, बच्चों का, बूढ़ों का, जवानों का, सबका सुख चाहिए। तो पूछेगा नीति क्या है, पॉलिसी क्या है, तो कहना अत्त दीपो भव, सबको अपना काम अपने आप करना है और हर व्यक्ति अपना काम करेगा, ये इसकी नीति है। अपना काम करना पड़ेगा, हम ही सब कुछ हैं इसके अंदर, सब ही सब कुछ है इसके अंदर, बाहर से इसमें कुछ नहीं आता, इसलिए हर व्यक्ति को अपना काम खुद करना पड़ता है। तो अत दीपो भव की इसकी नीति है। तो पूछेगा क्रियान्वयन कैसे करोगे, एग्जीक्यूट कैसे करोगे, कमीशन कैसे करोगे, तो कहना संघ के द्वारा, संघ के लिए और संघ ही मालिक संघ का।
यानी by the people, for the people, of the people वाला ये फार्मूला इसमें क्रियान्वयन का है जो संविधान के अंदर भी है। तो पूछेगा कि इसका मंत्र क्या है, तो कहना एक ही मंत्र है इसका, जुड़ेंगे तो जीतेंगे। ये इसका मंत्र है, बड़ा सिंपल सा मंत्र है, पुराना मंत्र है, जुड़ेंगे तो जीतेंगे। तो पूछेगा इसका दर्शन क्या है, दर्शन क्या है, फिलोसफी क्या है, तो कहना संघे शक्ति, संघ में शक्ति होती है, ये इसका दर्शन है, ये इसका दर्शन है, ये इसकी फिलोसफी है। तो पूछेगा इसकी लिमिटेशन क्या है, ये कहाँ तक जाता है, तो कहना हर वो क्षेत्र, हर वो खेत जिसमें समण इन्वॉल्व है, समण व्यक्ति इन्वॉल्व, कोई भी फ़ील्ड हो पूरे भारत का, दुनिया का, जिसमें समण व्यक्ति इन्वॉल्व है, वहाँ तक इसकी लिमिट है, वहाँ तक इसकी पहुँच है। तो पूछेगा इसकी मान्यता क्या है, रिकॉग्निशन क्या है, तो कहना ये पुराना सब्बे संघ सर्वोपरि है, यानी जो संघ है वो सर्वोपरि है, ये इसकी मान्यता है, वो पुरानी मान्यता है, बुद्ध से भी पहले की है कि संघ ही सर्वोपरि है, ये इसकी रिकॉग्निशन है, ये इसकी मानना है। तो पूछेगा कि अधिष्ठान क्या है, प्रतिज्ञा क्या है, तो शान से कहना संघ के लिए जीवन दान, ये हमारा अधिष्ठान है, ये हमारी प्रतिज्ञा है, ये हमारी डिटर्मिनेशन है कि संघ के लिए हम अपना जीवन भी दान करने के लिए तैयार हैं, जो पहले होता था। जैसे बुद्ध ने अपना जीवन कह दिया कि मैं अपना घर छोड़ दूँगा संघ के नियम के लिए, मगर संघ का नियम नहीं तोड़ूँगा, तो चले गए, घर छोड़ के चले गए। तो संघ के लिए जीवन दान ये हमारा है। तो पूछेगा कि कैसे, फिर तीसरा प्रश्न आएगा कैसे, जो कैसे वाला है बहुत कम लोग पूछते हैं कैसे, तो कहना कैसे क्या, इसको बहुत आराम से करेंगे, जुड़ेंगे और जोड़ेंगे। पहला काम तो ये करेंगे, और दूसरा काम ये करेंगे कि जो हमारे छोटे-छोटे टुकड़े हैं उनसे निवेदन करेंगे भाई इकट्ठे हो जाओ, और इकट्ठे नहीं होते हो तो पैसा देंगे तब जुड़ जाओगे, तब जब। बस एक मंत्र है हमारा उनके लिए। इसको दो तरीके से काम करेंगे हम बस, एक हम खुद जुड़ेंगे और जोड़ेंगे, और दूसरा हम जो लोग हमारे हैं जो जिन टुकड़ों में टूटे हुए हैं, जिनको पता नहीं है, जो अज्ञानी हैं, उनको कहेंगे जुड़ जाओ, और नहीं जुड़ते हैं तो उनका कुछ नहीं कहेंगे, सिर्फ उनका पैसा बंद कर देंगे, इस बात का प्रचार भी करेंगे तो जुड़ते चले जाएँगे। तो बहुत कोई सिंसियर आदमी होगा, बहुत कोई जानकार होगा, बहुत कोई अच्छा किसी संघ में काम करने वाला, किसी संगठन में काम करने वाला, कोई बहुत अच्छा चिंतन करने वाला होगा, तो एक चीज जरूर पूछेगा आपसे, लास्ट पूछेगा, कब तक, कब तक करोगे, कब तक ये हो जाएगा। ये कब तक वाला कोई नहीं पूछता, किसी संगठन से नहीं पूछता, किसी व्यक्ति से नहीं पूछता, ये प्रश्न ही नहीं पूछते हमारे लोग। पहला प्रश्न तो हर एक को पूछेगा, कौन किसका मालिक कौन, क्योंकि उसे खुद मालिक बनना है, उसके अंदर खुद मालिक बनकर लोगों को गुलाम बनाना है। और दूसरा प्रश्न ज्यादा ज्यादा पूछ लेगा क्या।
मतलब कैसे करोगे, क्या करोगे, और तीसरा पूछ लेगा कैसे वाला। चौथा कोई नहीं पूछता। मैंने पूछा था एक बार बामन मेश्राम से, कब तक? मुझे जवाब नहीं मिला तो मैंने कहा ये सब हवा में चल रहा है मामला, उसके पास रणनीति है ही नहीं। तीन महीने काम किया था, फिर छोड़ दिया। ये दूर का घोड़ा नहीं है, ये सिर्फ़ पैसे इकट्ठे करता है। ये आधा आधे टाइम यही पढ़ाता है कि पैसा चाहिए पैसा चाहिए पैसा चाहिए। ये ये नहीं पढ़ाता कि लोग चाहिए लोग चाहिए लोग चाहिए तो छोड़ दिया। इन तिलों में तेल नहीं है भाई। तो ये कब तक वाला जो प्रश्न है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ये कब तक वाला प्रश्न इस बात पर डिपेंड करता है कि आप इकट्ठा कब तक हो जाओगे, इकट्ठा कब तक कर लोगे और कितना काम करोगे। क्योंकि अगर आप तीन सौ पैंसठ दिन और 24 घंटे काम करते हो तो एक साल में ये सारे संगठन घुटने पे आ जाएँगे अगर इनका पैसा बंद हो गया कि ये इकट्ठे हो जाए। तो 75 परसेंट काम तो वो लोग करेंगे, क्योंकि जब वो लोग पैसा आप नहीं दोगे और वो पैसा देंगे, नहीं देंगे, उनका बंद हो जाएगा काम धाम तो उनको मजबूरन इकट्ठा होना पड़ेगा तो वो संघ के विरोध में आएँगे, समण संघ के विरोध में आएँगे, क्योंकि उनके अस्तित्व का खतरा होगा। जब वो समण संघ के विरोध में आने शुरू हो जाए तो समझ लेना कि परिणाम आना शुरू हो गया। जब वो गाली देना शुरू करते हैं तो समझ लेना परिणाम आना शुरू हो गया। बहल साहब की मैंने, जो हमारे बहल सर हैं, उनकी वीडियो डाली हुई है, उस पर गाली आनी शुरू हो गई है। इसका मतलब तीर सही जगह लगा हुआ है। तो जब वो आपको कहीं जाए और आपको कहे, अरे, बिना पैसे कहीं कुछ होता है क्या? तो हंस के निकल जाना, इसका मतलब है कि आपका काम बिल्कुल ठीक चल रहा है। जब आपको ये कहना शुरू करते हैं कि अरे, आप तो आरएसएस के एजेंट हैं, आप तो बीजेपी के एजेंट हैं, आप तो फलाने के एजेंट हैं, और आप तो तोड़ने आए हैं, आप तो संगठनों की शक्ति खराब कर रहे हैं, आप तो दुश्मन हैं, शेड्यूल cast के आप तो दुश्मन हैं, ओबीसी के आप तो दुश्मन हैं, फलाना फलाना, जब इस तरह की गालियाँ पड़नी शुरू हो जाएँ तो समझ लेना कि संघ का पुराना काम बिल्कुल ठीक चल रहा है। तो एक तो परिणाम का हमें वहाँ से पता चलेगा जब वो लोग एक्टिवेट होंगे। और दूसरा, वीकली 26 तारीख से वीकली आपको रिपोर्ट मिलनी शुरू हो जाएगी कि हम किसी स्पीड से बढ़ रहे हैं। जैसे जैसे हमारा ग्राफ आगे बढ़ेगा वैसे वैसे हमें पता चलेगा कि हम छह महीने में ये अचीवमेंट कर लेंगे, साल में कर लेंगे, दो साल में कर लेंगे, तीन साल में कर लेंगे, या इसमें सौ साल लगेंगे। ये हर हफ़्ते इसकी रिपोर्ट मिलेगी, ठीक ऐसे जैसे बहुत अच्छे जो मैनेजमेंट करने वाले लोग होते हैं वो अपने दफ्तर की प्रोग्रेस की रिपोर्ट देते हैं, जैसे सरकार की रिपोर्टें बनती हैं वैसे वैसे हम अपना आकलन हर हफ़्ते करेंगे 26 जनवरी से, क्योंकि नेटवर्किंग कमेटी के जो चेयरमैन हैं प्रकाश सिंह सर, उनकी तैयारी लगभग पूरी है। पहली रिपोर्ट 26 जनवरी, क्योंकि 26 जनवरी हमारा बड़ा दिन है, उस दिन से हम इसको आरंभ करेंगे। फिर आपको वीकली हर हफ़्ते में हर संडे को ये रिपोर्ट मिलेंगी, तो आप खुद इसका आकलन कर लेंगे कि आपने काम कितना किया और कितना काम बाकी है। क्योंकि कोई व्यक्ति काम करे ना, सारे व्यक्ति काम करे ना और परिणाम मांगे तो परिणाम कहाँ से आएगा? संघ में तो कोई नेता होता नहीं, संघ में तो पैसा मांगते नहीं, संघ में तो सारे काम खुद करने पड़ते हैं। तो, तो खुद काम करोगे तो खुद का परिणाम भी तो देखोगे। तो इसलिए यहाँ किसी को डरने की आवश्यकता नहीं है कि मैंने काम किया तो मेरा यहाँ काम दर्ज नहीं हुआ, यहाँ सबके काम दर्ज हो रहे हैं।
और जैसे जैसे रिपोर्ट आती जाएगी वैसे वैसे पता चलता जाएगा कौन हवा में बात कर रहा है और कौन सच में काम कर रहा है। और काम एक ही है, जुड़ना है और जोड़ना है, जुड़ना है और जोड़ना है। पैसा तो इकट्ठा करना नहीं, पर्ची तो काटी नहीं, इसलिए कोई डर भी नहीं है। बल्कि ऐसी आदत बना लो कि किसी के यहाँ जाओ तो अपना थर्मस लेके जाओ, चाय उसको खुद पिलाओ अपनी, ले भाई तू चाय भी पी, हम तो चाय भी नहीं पीते। ऐसा जज्बा पैदा करो कि लोग आपके दरवाजे पर स्वागत करने के लिए तैयार हो जाएँ कि फलाना आएगा समण संगी आज, और उसने टाइम दिया था अभी आया नहीं, पूछूँ कहीं उसकी मोटरसाइकिल पंचर तो नहीं होगी, तो आपको फोन करके उल्टा पूछे भाई तुम आने वाले थे कहाँ रह गए। तो ऐसा व्यवहार, ऐसा कल्चर ये बुद्ध के समय होता था। बुद्ध के समय जब सुबह को चारिका पर निकलते थे बुद्ध, तो लोग दरवाजे पे खाना लेके खड़े रहते थे लाइन लगाकर, क्योंकि बुद्ध उतना ही खाना लेते थे जितना उस दिन बारह बजे तक के लिए जरूरी है। वो सारे जितने भिक्खु थे एक्स्ट्रा खाना नहीं लेते थे कभी, बस बारह बजे तक खाने के लिए जितना जरूरी है उतना लिया, मिक्स किया और खा लिया, तो फालतू कपड़े नहीं लेते थे। तो ऐसा करेक्टर बनाया उन्होंने, ऐसा रुतबा बनाया उन्होंने कि लोग उनके यहाँ लाइन लगा खड़े रहते थे। क्या वैश्या, क्या राजा, क्या कर्मचारी, क्या मजदूर, क्या फूल बेचने वाला, क्या खाट बनाने वाला, सब कहते थे कि हमारे यहाँ भिक्खु संघ आए, हमारे यहाँ भिक्खु संघ आए, हमारे यहाँ भिक्खु संघ आए। लाइन लगती थी भिक्खु संघ को बुलाने की, ऐसी चढ़ होती थी। ऐसा रुतबा पैदा करो कि लोग आपको ये पूछें कि समर संघी आज आया नहीं कंसेप्ट बताने के लिए, आज आया नहीं बात करने के लिए। क्योंकि जब आप वहाँ जाओगे तो उसको एक सिक्योरिटी फील होगी, उसको एक सुरक्षा महसूस होगी कि मेरा संघ मेरे घर आया है, मेरा संगी मेरे घर आया है, ये मेरे दुख दर्द का साथी है और ये मेरे से फीस नहीं लेता, ये मेरे से पैसा नहीं, नहीं लेता, ये तो मेरे दुख दर्द का पूछता, चाय भी अपनी पीता है या चाय खुद पिला देता है। तो हमारे कामयाब होने की स्पीड कई गुना जल्दी बढ़ जाएगी। और ये स्पीड लगातार लगातार हम चेक करते रहेंगे, हम सब लोग देखते रहेंगे। जबकि स्पीड कम होगी थोड़ा सा चेक और लगा देंगे। जैसे यहाँ दो सौ अड़सठ लोग हैं तो कोशिश करें कि अगली बार तीन सौ हो जाए, अगली बार चार सौ हो जाए। एक एक को जोड़ें, परिवार को जोड़ें, मित्र को जोड़ें, बताते रहें, बताते रहें, बताते रहें। इस मुंह का करोगे क्या, इस शरीर का करोगे क्या? इस शरीर को जो साबुन से घिसते हो, चमकाते हो, इसमें तेल लगाते हो और इसमें बढ़िया बढ़िया सुगंध लगा लगाते हो, क्या करना है इसका? इसे जितना काम इससे ले सकते हो उसको ले लो, क्योंकि ये तो वो मशीन है कि जितना चलाओगे उतनी चलेगी और वरना तो आग में चली जाएगी। और सबकी मशीन आग में जानी है, कोई यहाँ ऐसा नहीं है कि किसी की शोकेस में रखी जानी है या कोई दो साल तक जिएगा। तो जब मशीन को काम करना ही है तो जितना मैक्सिमम काम हो सकता है उतना ले लो, इसमें कोई खर्चा वर्चा तो है नहीं, क्योंकि सारा काम बच्चों को बचाने के लिए करते हैं तो थोड़ी स्पीड बढ़ा दो। अगर बच्चों को बचा लिया तो हम बच गए, क्योंकि फिर हमारा मरना एक सेटिस्फैक्ट्री होगा कि हमने अपना बाप होने का कर्तव्य निभाया, हमने अपने माँ होने का कर्तव्य निभाया, हमने अपने अभिभावक होने का कर्तव्य निभाया। और दूसरा सेटिस्फैक्शन ये मिलेगा कि हमने बाबा साहब का कर्ज मरने से पहले उतारा है।
भगवान बुद्ध की जो बात थी, वो कर्ज जो उनका था, वो मरने से पहले उतारा है। तो दो सेटिस्फेक्शन मिलेंगे, बच्चे सुरक्षित हो जाएँगे और बूढ़ों का कर्ज उतर जाएगा। इससे बड़ा मोक्ष और इससे बड़ा मोक्ष दुनिया में कोई नहीं होता जो बिना कर्जे के मरता है। इसलिए जिद है जोड़ने की, जिद है जुड़ने की, जिद है बहुत जल्दी अपने लक्ष्य को प्राप्त करने की। धन्यवाद। आप सभी से ये निवेदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी हैं और आपको लगता है कि धम्म की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भाषा में कन्वर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में किताब में छापनी चाहिए या इसकी जो ऑडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए, तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है। ये सभी कॉपीराइट फ्री हैं। आप अपने फेसबुक पे, अपने पेज पे, अपने ट्विटर पे या अपने हैंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं। आप यूट्यूब पे भी चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं। इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिशन ले लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप इसको अपना मान के चलाएं, क्योंकि धम्म सबका है। हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुरुषों का है, उन्हीं की बात को सरल भाषा में बताते हैं। हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं, बाकी सारी ये पूंजी आपकी है। धन्यवाद।
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ गच्छामि।
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Sadhu, sadhu.